नमस्कार, लाइव सीरीज के एस्ट्रो चैनल में आपका स्वागत है। मैं रिया। आज हम बात करने वाले हैं भाई दूज के बारे में। जानेंगे कि भाई दूज का पौराणिक कथा क्या है और आखिर कब से भाई दूज का त्योहार मनाया जाने लगा है। भाई बहन का प्रमुख त्योहार भाई दूज बड़े ही धूमधाम के साथ कार्तिक मास में शुक्ल पक्ष की द्वितीया तिथि को मनाया जाता है। इस दिन बहनें अपने भाइयों के माथे पर तिलक लगाती हैं और भाइयों की लंबी उम्र के लिए प्रार्थना करती हैं। अगर आप भी अपने भाई की लंबी उम्र चाहती हैं तो आप भाई दूज की इन उपायों को जरूर करें। इससे आपके भाई यमराज के भय से मुक्त हो जाएंगे। तो चलिए जानते हैं कि आखिर वो पौराणिक कथा क्या है। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार माता संज्ञा ने भगवान सूर्य की दो संतानें थीं। उनका नाम यमराज और यमुना है। माता संज्ञा जब सूर्य की तेज नहीं सह पाई तो वह दोनों संतानों को छाया को सौंप कर वहां से चली गई। छाया को यमराज और यमुना से ज्यादा लगाव नहीं था, लेकिन यमुना मैया को अपने भाई यमराज से बहुत प्रेम था। यमुना मैया अपने भाई यमराज के घर अक्सर आया जाया करती थी और उनके दुख सुख पूछा करती थी। यमुना भैया यमराज को अपने घर अक्सर आने के लिए आमंत्रित करती थी, लेकिन काम की व्यस्तता के कारण वो कभी यमुना मैया के घर नहीं जा पाते थे। कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की द्वितीया तिथि को एक बार यमराज अपनी बहन यमुना के घर अचानक पहुंच गए। बहन यमुना के घर जाते वक्त यमराज ने नरक में रह रहे जीवों को मुक्त कर दिया। यमराज का बहन यमुना ने अपने घर में खूब आदर सत्कार किया, उनके माथे पर तिलक लगाए और तरह तरह के पकवान बनाकर उनको खिलाए। जब यमराज बहन यमुना के घर से चलने लगे तो उन्होंने मनचाहा वरदान मांगने को कहा, जिसके बाद यमुना मैया ने कहा कि अगर आप कुछ वर देना चाहते हैं तो वरदान दीजिए कि आप हर साल मेरे घर इसी तिथि पर आएंगे और मेरा आतिथ्य स्वीकार करेंगे। जो भी भाई दूज के दिन अपनी बहन के वहां आपकी तरह ही आएंगे, टीका करवाएंगे और बहन उसको भोजन खिलाएंगी तो उसको आपसे भय न रहे। फिर यमराज ने बहन यमुना को वरदान दिया कि जैसा आप तुम कहती हो वैसा ही होगा। अगर आप भी अपने भाई की लंबी उम्र की कामना करती हैं तो यमराज की पूजा जरूर करें और अपने भाई को यमराज के प्रकोप से जरूर बचाएं। तो भाई दूज के दिन भाई को अपने घर आमंत्रित करें और उसको टीका लगाएं। अपने घर में भाई का आदर सत्कार करें और अपने भाई को भोजन कराएं ताकि आपके भाई यमराज के प्रकोप से बच सके। तो फिलहाल के लिए इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को लाइक करें। वीडियो देखने के लिए आपका शुक्रिया।